और यहाँ पर मंदिर परिसर के जो लिए अध्याग्ष है, जो प्रबन समिट के सदस्य हैं, वो यहाँ पर उनकी अगवानी करने के लिए खड़े हैं और यहाँ पर पुर्धान मंतरी का कारवा पहुच चुका है, ग्यान वापी काशी विश्वनात मंदिर के परिसर है क्यों और यहां पर ग्यानवापी के ख्षेत्रका और यह माना जाता है कि भगवान शिव की ये नगरी काशी अपने आप में खुद भगवान के शिव पर त्रिशूल पर इस्थित है और किसी तरह के प्रले होने की घटना के बाद भी ये जीवित रहेगी प्रधानमंत्री पहुच की हैं प्रबनसमィत के सदस्य हैं मुखकार्य पालह का धिकारी हैं वो सब मौझूद हैं और 7u7 प्रधानमंत्री के साथ मौझूद है उद्ध परदेश मुख्य मंत्री योगी यदित्तिनात और 37 shoots प्रदेश के राजजपाल यह यवंग अन्निक गणमान महोलेकि उत्ति द चरण और चरण में हैं भगवान शिव के शरण और चरण में हैं 21 पार प्रधान मंत्री नरेनर्मोदी काशी पहुचे हैं और काशी विश्वनात मंदिर में इससे पहले उन्होंने 8 मार्च को इसे खेतर के पूरे सौंदरी करण की परियोजना का भी उद्गाटन किया था यह प्रधान मंत्री के लिए भी विलक्षण खण है क्योंकि प्रधान मंत्री ने जब नामांकन भरा था तो प्रधान मंत्री पहुचे थे और उन्होंने काशी के कोतवाल का दर्शन किया था कालभैरो का दर्शन किया था और अब वो काशी विश्वनात के मंदिर में पहुच किया और अब वो भगवान विश्वनात के चरण और शरण में पहुचे हैं भगवान का आशिरवाद लेने के लिए पूजा अर्चना करने के लिए और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्रबोदी के हिर्दय में इस अपने संसदी एक्षेत्र और साथी साथ समूचे भारत वर अब यह मंदिर आदिकाल से यहां पर माना जाता है स्थापित है लेकिन इस मंदिर का पुनौध धार जो है 1773 में इंदोर की महरानी अहिल्याबाई होलकर में कराया था और इस मंदिर में परिसर में इस समय प्रधानमंत्री प्रवेश किये हैं मंदिर तीन भागों में दक्षन है वास्तुकला के हिसाब से क्योंकि इस मंदिर का जो मुख्यद्वार है वो दक्षन की तरफ है और उत्तर की तरफ व्यक्ति प्रवेश करता है यह माना जाता है कि भगवान यहां पर अगोरेश्वर रूप में है और सभी कष्टों का दुखों का पापों का है उस रूप में यहां पर इनकी पूजा की जाती है अगोरेश्वर के रूप में पूजा की जाती है और यहां पर जो देश के जो बारह ज्योतिर लिंग है उन में से यह प्रमुख ज्योतिर लिंग माना जाता है द्वादस ज्योतिर लिंगों में से माना जाता है और इसम समय जो प्रक्रिया चल रही है दमस्कार मैं पांडुरंग पुरानिक धन्यवाद अश्विनी जी माननी प्रदान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी इसमें गर्भग्रह में उपस्थित हैं भगवान काश्री विश्वनात के जो उनका विग्रह है जो शिवलिंग है उसके ठीक संकल्प करेंगे और संकल्प में इसी कामना का उचारन किया जाएगा इसी कामना के लिए पूजा करने है तू यहां संकल्प लिया जाएगा कि पूरे देश का सतत विकास हो सारे देश वासी जितने हैं वो सुख और समृध रहें और सुखी रहें और पूरा देश जो है व सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संटु मेरामेह सर्वे भधराने पश्यंतु मा कश्य॥च दुब्भाग्वित का उओभोष करती है हमारी संस्कृती ऐसी है जो कि विश्वकल्यान की बात करती है और इससे मैं प्रदानमंत्री संकल्प ले रहे हैं के संकल्प के सिध्ध इस दिकतरएं प्रफ़त के संकलपना जिस समय प्रफ़ती की इस्ठति looked at रहा दें के शूर पटल के रूप में घंपना की बारिकीling कि और संब्सक्राइख नाथ्य सफित्र है और यहां पर अधुक्त कि और दो यहां जहानमंत्री नेरिंद्रबोदी समय जिधिवत पूजा आर्चना करें हैं अनेक श्लोकों का यहां पर शिव इसका किस्प्रोत्र जो होता है फुरूप में यहां पर पूजा आर्चना की जाती है गंगा तरंग रमडी जटा कलापम गौरी निरंतर विधूशित वाम भागम नाराण प्रिमंग मदाप हारं वारारसी पृुर्पतिं भजव विष्वनात्रम्द्र्टर और यहां पर इस मंदर की जुम्टिस्की स्थती है यहां पर शिव के साथ शक्ति विध्यमान है और शक्ति यहां पर दाएं भाद में विध्यमान है और यह विलक्षन स्थति Coronavirus और ऐसे मंदिर का वास्टु है, जो मंदिर का विन्यास है, जो मंदिर की स्थापना है, जो मंदिर की वास्टु कला की सरचना है, वो भी अपने आपने विलक्षन है, अनेक द्वार है यहाँ पर मोक्ष का द्वार माना जाता है, मोक्ति का द्वार माना जाता है, तंत्र का द पुरानोक्त मंत्रों से भी पुरानोक्त मंत्रों से भी यहां पुजन किया जाता है शिव के ध्यान का श्लोक है विश्वनाथम शरणम प्रपद्य आज यहां शोड़ शो पचार विधे से भगवान विश्वनाथ की पूजा की जाएगी उनका रुद्रा भिशेक किया जाएगा और उसे माना जाता है कि जो उनकी कृपा प्राप्त होगी उससे केवल माननी प्रधान मंत्री ही नहीं हम काशी वासी ही नहीं पूरे भारत वर्ष का और हमारी तो ये कामना है वसुधाई व कुटुम भगम पूरा विश्व हमारा परिवार है पूरे विश्व का कल्यान हो हम सब का कल्यानों हम सकत विकसित हों को और हमारी संस्कृती जो है हमारी संस्कृती वसभय को तुम्बकम की बात करती है हमारी संस्कृती सत्य को शीव बताती है और शीव को सुंदर कहती है और सत्यम सीवं सुंदरम का उद्धोश होता है दुगधा भिशेक कर रहे हैं प्रधानमंत्री मरेंजबोधी इस समय और इस से मिला कर पंचामृत का निर्माण होता है और इस पंचामृत के माधियम से भगवान शिवको अरपन क्या जार मैं आप देख रहे हैICE मधु और उसके बाद शरकरा से भगवान का लेपन किया जा रहा है भगवान को अरपन किया जा रहा है और उसके माध्यम से यही कामना की जा रही है कि जो इस बार हमारे माधनी सांसद वारानसी के प्रधान मंत्री दूसरी बार बनने वाल है वो यहाँ उपसित हुए है भगवान के शिमचरणों में अपनी शद्धा समर्पित कर रहे है और सब के लिए कल्यान की कामना कर रहे है सर्व कल्यान की कामना सर्व कल्याल की भावना और प्रधानमंत्री ने जो कहा कि ममभाव और समभाव उस संकल्प की भी एक बार प्रतिस्थापना और समभाओं और ममभाओं से समुनत भारत के निर्मार की कामना श्रेष्ठ भारत के निर्मार की कामना एक भारत के निर्मार की कामना अखंड भारत को और भी विश्व पतल पर जगत गुरु भारत के रूप में स्थापित करने की कामना और यह कामना देश के 130 करोड इस समय जो अनेक विधियां है कर्वकांड की अनेक वैदिक मंत्र हैं उनका उच्छारण हो रहा है और विधिवत इस समय प्रधानी मंत्री तूजा कर रहे हैं ताशी विश्वनाथ के गर्भग्रह में वस्त्र और यद्यों पवीत इसके बाद उपवस्त्रों ने अर्पित किया जा रहा है यद्यों पवीतं परमं पवित्रं प्रजा पतेर यत सहजं पुरस्तात आयुष्यम अग्रम प्रतिमुंच शुबरम यद्यों पवीतं बलमस्तुते जहा चंदन अर्पित किया जा रहा ह प्रधान मंत्री पूजन करते हुए सब के कल्यान की कामना कर रहे है आज यहां पर अक्षत अरपित की जा रही है आप देख रहे होंगे और इसके अलावा जो 1650 में विधी होती है उसके अलावा राजो पचार भी होता है पुष्व माला अर्पित की जाएगी, बिल्वपत्र अर्पित की जाएगा, रुद्राक्ष की माला अर्पित की जाएगी और अगर हम बिल्वपत्र की बात करें तो त्रिदल का बहुत महात्व है कमल पुष्व की माला प्रवु को अर्पित की जा रही है और कहा जाता है कि कमल पुष्प जीवन में शुभता और दिव्यता लाता है पूज़ जाता है कि नवग्रह जो होते हैं और उनकी कृपा सारे लोगों को प्राप्त होती है तो आज 501 कमल पुष्पों की बड़ी भव्य माला से भगवान काशी विश्वनात का यहां पूजन किया गया है एतान इत जोतिर लिंगानी सायम प्राठत पढर है कहा गया है कि भगवान काशी विश्वनात जो आज्य है जोतर लिंगो में उनका नाम समरन करने मात्र से मोक्ष की प्राफ्ति होती है के वुष्ष की धर्ति मानी जाती है यह ग्जानवापी खेत्र का विषष्षिष यहाँ पर भर्ति मुक्ष की तीन धारा nasze उन przy uh यहां पर यहां परना जाता है कि आदिकाल से विद्यमान है औरो ढना जाता है कि जिनके शोत के रूप में पूरा का पूरा कुछेत्र जो है एक तुरूल के रूप पर अवस्थित है और मैदागिन गुदोलिया और यह ज्ञानवापी एक तुरूल की और अवसरणचना बनाते हैं भगवान को इसमें भोग अर्पित किया रहा है आम रफल है बिष्ठान है और नेविध्यार्पित क करते समय यह कामना की जाती है कि भगवान भोग ग्रहन करें और उनका प्रसाद सारे भक्तों तक पहुंचे प्रसाद के माध्यम से जो उनका जीवन है वो सफल हो सारे कश्ट दूर हो सत्यनत वरते नप्रशिन चामी धेन वुद्राम प्रदर्शों प्राना एस्वाह अपा इस प्रकार भगवान से यह कामना की जा रही है कि आप हम सब का कल्यान करें माननी प्रदानमंत्री जी जरूर प्रार्शना कर रहे होंगे कि जो जिम्मेदारी इस बार हमें मिली है उस जिम्मेदारी का निर्वहन भी वो बहुत अच्छे से कर सकें और वो संकल्प बढ़त है और संकल्प से सिद्धि के प्रमान है पुझन अर्चन के बाद आर्थी के हमारी परंपरा है और विशिष्ट्रीप से अनेक वो शोड़ोशूब चार्विदी से पुझन अर्चन इस समय पुझन मंत्री कर रहे हैं और इस मंदिर की विशिष्टता जो है वो यह है कि अनेक अनेक संप्रदायों का केवल सनातन धर्म के संप्रदाय के लोगों के ही आस्था का केंद्र नहीं रहा बल्कि सनातन संस्कृति के जितने भी संप्रदाय हैं चाहे वो शिव संप्रदाय हो चाहे वैश्णो संप्रदाय हो चाहे अन्य संप्रदाय हो सब के शर्धाय व उन्हों वह शामिल हुए थे नामांकन की वक्ति बाद उन्होंने काशी के कोतवाल कालभ्यों का दर्शन किया था उसके बाद एक भी जनता की रेली को यहां पर उन्होंने नहीं संबोदित कि और उन्हें अदाध विश्वास था कि यहां की जंता उन्हें साराखों पर बैठाएगी और खुदर स्थापित पूरे देश को राष्ट को एक जगद गुरु के रूप में करने के लिए उन्हें दोबारा वो मिलेगी मौका मिलेगा इस समय संकल्प कर रहे हैं प्रधान मंतरी और साथी साथ इस समय की पूजय नर्चन की विद्ध के बारे में पौराडिक बताएंगे भगवान गुरुद्र को ये पुषपांजली अर्पित की गई, कामना की गई, सब के कल्यान की कामना, पूरे विश्व के कल्यान की कामना और हमारी संस्कृती है जो कि ये कहती है कि I am निजह परोवेति गजणा लगुचेत साम उधार चरिता नाम तू वसुधय वकुटुम्बकम वसुधय वो कुटुम्ब का मिकावुद घोश हमारी संस्कृती करती है सर्वकल्यान की संगत छद्धम संवत द्धम की संस्कृती है हमारी संस्कृती ऐसी है जो सबके कल्यान की बात करती है सबके मा कश्चित दुख भागभवेत की बात करती है पूजन अर्चन के बाद पुरोहित बाकाइदा उनको मस्तका भिशेक कर रहे हैं उनको प्रसाद दे रहे हैं जो पूजन उन्होंने किया है क्योंकि उन्होंने प्रार्थना की है प्रातक काले, शिवन रष्टवा, निशी पापम, विनश्यती, आजन मकरतमा ध्यानने, सायानने, सब्तजन्मनी, मेरो कांचन नदत्तानां, गवांग कोडशताई रिपी, पं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और साथी साथ बीजेपी अध्यक्षा अनुत शाह, जिन्हों यहाँ पर शोडशो पचार विधी द्वारा विधिवत पूजन अर्चन किया और भध्वान विश्वदात के शरड में आज पहुँचे हैं, और प्रधान मंत्री नरेंद्र दान कर रहे हैं, पूजन अर्चन के बाद दान की परंपरा है हमारी और दान की परंपरा हमारी पूरे सनातन संस्कृति को और महान बनाती है, इस समय पूजन अर्चन के बाद प्रदक्षणा की जाती है, पूरे मंदिर की पथों को घूमा जाता है, और मंदिर के प्रदक् मंत्री इस मंदिर से चलने के बाद जो आज का प्रधान मंत्री का अन्य कारेक्रम है वो बड़े घुलाल पुर पहुचेंगे जहां पर वो पाटी के कारेकरताओं से मिलेंगे और इस समय प्रधान मंत्री मंदिर के अन्य लोगों से भी मुखातिब हैं जो फुजारी हैं अन्य लोग है यह जो पौराडिक जी बताएंगे कि इस समय प्रधान मंत्री किन से मुलाकाते हैं इस समय मंदिर गर्वगर्व में पांच वैदिक विद्वान रुद्रा विशेक करा रहे थे और यहां ये 11 वैदिक विराजमान हैं जिन्होंने लगुरुद्रा विशेक किया है और उसके बाद प्रार्थना चीजाए विश्व के कल्यान की कामना की जाए तो पुजन के बाद उधने माननी प्रहादमंत्री जीने सारे वैदिक विद्वानों को दक्षिणा और कहा जाता है कि बिना दक्षिणा दान के कारे पूरा नहीं होता आपको नापको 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 माहा ठाही की देयर सिमा आप अधा टी वावा खाहरड़ नाहा आपी नियर शोजिदो आप अ.... ंघ्यांक झाल झाल भगवान काशी विश्वनात के रुद्रा विशेक के बाद लगुर रुद्रा विशेक के बाद मादनी प्रधार मंतरी जी धीरे-धीरे मंदिर परिसर से जो जिस मार्ग से उन्होंने गर्वगर में प्रवेश किया था उसे मार्ग से होते होते धीरे-धीरे वो बाहर की और प्रसान कर रहे हैं हाँ जोड़कर सबका अभिवादन करते हुए मादनी प्रधार मंतरी जी सारे लोग अपने प्रिय सांसत को अपने प्रिय देटा को यहां देखना चाहते हैं उनके साथ भाचपा के या अध्यक्ष राष्री अध्यक्ष उत्तर्पदेश के माधरियु मुठ्य मंत्री जी और जितने भी सारे यहां भर्त پकन उपस्थ्त हैं, जितने लोग यहां उपस्थ्त हैं, सब आध्यम से भगवान के श्री चरणों में सद्धा समर्पित हो और धीरे-धीरे वो वहां जहां उनकी गाड़ी खड़ी हुई है वो धीरे-धीरे बाहर अपने स्थान पर पहुंच चुके हैं यहां से उन्हें आगे पंडित दीन दियाल उपाध्याय संकुल प्रस्थान करना है जहां वो कार्यकरताओं की अभिनंदन समार्फों का हिस्सा बनने बाले हैं मादनी प्रधान मंत्री जी धिरे-धरे काशे विश्वनात मंदिर परिसर से बाहर की और प्रस्थान करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब विधुवत काशे विश्वदात मंदिर से पूजन अर्चन करने के बाद अब यहां से प्रस्थान कर रहे हैं यहां से प्रधानमंत्री बड़े गुलालपूर पहुचेंगे जहां पर दीन दयाल उपाध्याय हस्त संकुल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पार्टी के कारेकरताओं से और अनेक पदाधिकारियों से मुलाकात करेंगे उनको संबोधित करेंगे उनके प्रतियाभार विक्त करेंगे और साथी साथ जो की विशिष्ट जनादेश मिला है जो प्रचंड जनादेश मिला है जो प्रचंड जनादेश पूरे देश में मिला है और जिस तरीके से